किसी के पास दस लाख से कम की पूंजी है, उसे अपना दिमाग लगाना ही नहीं चाहिए इन्वेस्टिंग, Trading, इसमें उसमें किसमें।
वॉर आने वाले टाइम पर मार्केट को काफ़ी इफेक्ट करेगी अगर कोई कंक्लूजन निकलता है या और वॉर्स होती हैं तो।
देखिए, मार्केट जो होता है ना वो बड़ा मैच्योर होता है। वॉर हुई, लोगों को पता लगा भाई ये डिस्ट्रक्शन यहाँ हो गई, लेकिन अब इसके लिए रोते थोड़ी रहेंगे, आगे भी तो बढ़ना है। मार्केट आगे बढ़ गया, मार्केट तो देखिए बिल्कुल हाई पे खड़ा है।
सर डर की बात करना चाहूँगा कि जब आप तीन तीन करोड़ रुपए के लिए ऐसे बटन दबाते हो, ये लग गए मार्केट में, आपको डर नहीं लगता, हाथ नहीं कांपते आपके?
रोहन भाई तीन करोड़ छोड़ो, पचास करोड़ पे भी हाथ नहीं कांपते।
सबसे बड़ी चीज़ आपने शौक के लिए क्या खरीदी है जो आपने बस ले ली कि ये मुझे खरीदनी है, महंगी है, शौक है मेरा, लूंगी लूंगा।
कार, कार फॉर्च्यूनर दो बार ली मैंने, क्योंकि मेरे को अच्छी लगती थी, भाई रुतबा आता है।
कार कौन सी? क्यों?
तीन करोड़ रुपए मेरा पैसा है, टर्नओवर तो उसकी हो जाती होगी मैं समझता हूँ हज़ार करोड़ या पाँच सौ करोड़ के आसपास, क्योंकि मैं तो फ्यूचर एंड ऑप्शन में करता हूँ ना, तो वो लेवरेज है।
आप पोर्टफोलियो दिखा सकते हो?
पोर्टफोलियो चलो आप थोड़ा सा,
क्योंकि आपने कभी दिखाया नहीं है पोर्टफोलियो, तो मुझे लगा एक बार आप दिखा
मैंने किसी उस पर दिखाया तो नहीं है।
एक बार अगर आप दिखा दो पब्लिक को थोड़ा।
नमस्कार, hi, I am Deepak Wadhwa, right now I am with Rohan, और चर्चा करेंगे पैसे की, बाकी जो रोहन जी पूछेंगे वो तो बताएंगे ही।
Thank you sir. सर, अम, किस टोन पे बात करें हम, क्योंकि मैं एक करोड़पति बंदे से बात कर रहा हूँ यहाँ पे।
नहीं नहीं, आप एक साधारण आदमी समझ के बात करिए, कोई करोड़ों वरोड़ों की बातें नहीं है, वो सिर्फ Trading है और Trading मेरा प्रोफेशन है।
<laughs> राइट।
लेकिन अदरवाइज़ मैं भी एक साधारण आदमी हूँ, रोटी ही खाता हूँ, कोई फ़र्क नहीं है।
सर, आपकी बहुत सारी वीडियोस ऑलरेडी लोग देख चुके हैं, बट मैं चाहूँगा क्विकली अगर आप बता दें लोगों को कि आप किस तरह की Trading करते हैं और आपका पोर्टफोलियो जिसकी हम सब बात करते हैं वो क्या है, अगर आप शेयर कर सकें।
देखिए, मैं ना ऑप्शन की Trading करता हूँ। ऑप्शन एक it's a derivative market होती है, एक stock market में भी कई तरह की Trading होती है, जो लोगों को नहीं पता है मैं बता दूं। Stock market में आप इन्वेस्टिंग कर सकते हैं, यानी कि आपने पैसा लगा दिया, वो दो पाँच दस साल में बढ़ जाएगा, ये इन्वेस्टिंग है। हम पैसा डालते हैं, हम थोड़ा सा उसमें कमाते हैं और हम बाहर आ जाते हैं, इसको Trading बोलते हैं। जैसे कोई भी ट्रेडर होता है, रुपए की चीज़ ली, सवा में बेच दी, हमारा भी वही हिसाब है। एक ट्रेड इनिशिएट किया, प्रॉफिट आया, बेच दिया, ख़त्म। तो ये है। और हम, मैं पर्टिकुलरली Intraday trader हूँ। Intraday trader का मतलब सुबह सवा नौ बजे हम बाज़ार में पैसा लेके घुसते हैं, सवा तीन बजे हम बाज़ार से बाहर आ जाते हैं। नफ़ा हो तो भी, नुकसान हो तो भी, उस डिसिप्लिन में कोई कमी नहीं है।
ठीक है, तो आपकी भी एक तरह से जॉब है।
जी, it's a yes, it's a job for me.
सवा नौ चालू, हाँ
You have, when I am a full time trader, it's a job for me. अगर मैं उसको कैजुअल लूँगा तो that means I am not honest to myself.
Right,
So if I am doing something and my approach is not whole, uh, approach is not wholehearted, तो I am not honest to my own profession also.
तो ये तो सब करना पड़ेगा। जो लोग चलते फिरते ट्रेड करते हैं तभी तो पचानवे परसेंट लोग या नब्बे परसेंट लोग नुकसान में हैं। तो आपको अगर इस दस परसेंट की लीग में आना है तो एक तो सीख और समझ न के आना पड़ेगा, दूसरा अप्रोच आपकी हंड्रेड परसेंट होनी चाहिए, एफर्ट हंड्रेड परसेंट होना चाहिए। ये नहीं हो सकता कि मैं इधर से भागता आ रहा हूँ। आप यकीन नहीं मानेंगे, कई दफ़ा if I have to go to loo, washroom जिसे कहते हैं, और मेरा ट्रेड चल रहा है और बहुत एक क्रिटिकल पॉइंट पे है, तो मैं आधे घंटे स्क्रीन से नहीं हिलता, चाहे मेरे को कितना ही सफ़र करना पड़े।
हम्म।
So this is the fact of trading.
रोक के बैठे रहते हो आप हाँ।
और इसके नुकसान भी मैं आपको बता दूं, क्योंकि करोड़ों रुपया बाजार में लगा है जो मुझे आज ही निकालना है। अभी कोरोना टाइम के बाद भगवान किसी को ऐसा दिन ना दिखाए, किसी की एक जानने वाले की डेथ हो गई और हमें बारह बजे वहाँ जाना था, हम नहीं जा पाए क्योंकि हमारा ट्रेड लगा हुआ है।
हम्म। राइट।
तो इस प्रोफेशन के फ़ायदे भी हैं, नुकसान भी हैं, और क्योंकि आपका एक बहुत मोटा पैसा लगा होता है तो आप स्क्रीन से हिल नहीं सकते।
हम्म।
और यही कारण है कि मैं stock market करता हूँ, मैं कमोडिटीज़ या फॉरेक्स या ये सब कुछ नहीं करता, क्योंकि वो राउंड द क्लॉक चल रहा है।
राइट।
तो अगर मुझे किसी की शादी में जाना है, पार्टी में जाना है, मतलब मी टाइम तो फिर ख़त्म ही है समझिए। तो it's all screen time, me time is zero. तो इसलिए मैं सुबह सवा नौ से साढ़े तीन तक ही स्क्रीन पे रहता हूँ और बस वही मेरी हेल्थ अलाउ करती है और वही मैं करना चाहता हूँ।
कर पाते हैं। सर आपके हाथ में टैटू है, वो क्या है?
ये टैटू साहब बड़ा इनकरेजिंग है। इसका मतलब है, ये वैसे तो साइन ऑफ इन्फिनिटी है, लेकिन ये लिखा ये हुआ है, live the life you love, love the life you live.
राइट। हाँ। हाँ।
यानी कि जो ज़िंदगी आप जी रहे हैं उसको प्यार करिए, और जिसको प्यार कर रहे हैं फिर उसी को ही जिए।
सो आपके लिए अब ज़िंदगी जो है वो उसका एक मकसद trading भी है।
अब तो मैं फुल टाइम ट्रेडर हूँ, तो अब मेरे तो भाई ये है, और मैं तो अपनी नेक्स्ट जनरेशन जो मेरा बेटा है, मैं उसको भी चाहता हूँ कि वो इसी ट्रेड में आए, मतलब इसी लाइन में आए, क्योंकि this line is very rewarding.
हम्म।
आप पैसा डालते हैं, अगर आपको राइट डायरेक्शन, राइट तरीका, राइट वे ऑफ trading पता है तो बहुत आसान है। आसान मैं ये नहीं कहूँगा कि trading आसान है, process of business is very easy.
Right.
जैसे कि मैं पहले एक इंडस्ट्री चला रहा था, तो इंडस्ट्री चलाने में देखिए सबसे पहले क्या प्रॉब्लम, आपको लेबर से काम कराना है, सुपरवाइज़र से काम कराना है, फिर जो प्रोडक्ट आप बना रहे हैं उसकी क्वालिटी कंट्रोल भी आप ही को देखनी है, फिर जब वो माल बन गया, यहाँ तक ही जद्दोजहद बहुत है, पैसा अरेंज करना है रॉ मटेरियल के लिए, सब करना है।
हम्म। राइट। हम्म। हाँ हाँ।
और एक छोटी इंडस्ट्री जो तीस चालीस पचास करोड़ तक की होती है ना, वो बेचारा मालिक जूझ ही रहा होता है। कभी वो लेबर से जूझ रहा है, कभी सरकारी डिपार्टमेंट से जूझ रहा है, कभी बैंक से जूझ रहा है, कभी प्रोडक्शन से जूझ रहा है, फिर उसके बाद यहाँ तक अगर सब सही है और माल बन गया मेरा, तो उसके बाद मैं सेल करने के लिए उसके लिए धक्के खा रहा हूँ कि भाई मेरा माल बिक जाए।
हम्म।
फिर माल बिक गया, पेमेंट रियलाइजेशन के लिए धक्के खा रहा हूँ।
राइट।
पेमेंट भी तीस तीस दिन की कमिटमेंट होती थी, नब्बे नब्बे एक सौ बीस दिन में पेमेंट आती है। तो these are practical problems of doing a business. तो उस हिसाब से stock market तो बहुत अच्छा है।
हम्म।
अगर मेरे पास एक करोड़ है, बटन दबाया, एक करोड़ बाजार में। अगर मेरे को किसी से पैसे लेने हैं, बटन दबाया, एक करोड़ बाहर।
राइट।
मेरे को किसी के आगे तरले नहीं कर रहे, फ़ोन नहीं करने के भाई गुप्ता जी, शर्मा जी, वर्मा जी मेरे पैसे दे दो।
राइट।
सो ईज ऑफ बिजनेस है ये।
हम्म।
लेकिन इसमें भी लोगों का नुकसान बहुत होता है। नुकसान क्यों होता है? क्योंकि लोगों में एक तो सब्र नहीं है। ये काम मतलब 80% is psychology, only 20% is your knowledge.
Okay.
अगर आप माइंड से स्टेबल हैं, you are a good trader.
Mind से स्टेबल की आपने बात करी, तो आप अपने दिमाग को ठंडा रखने के लिए क्या करते हो? मतलब do you like watching movies, cricket, कहीं टाइम पास करने के लिए घूमने जाते हो? दिमाग क्योंकि ऐसी चीज़ है ना, अगर ब्लॉकेज आ गया उसमें, क्रिएटिव ब्लॉक आ गया या फिर आपके लिए थोड़ा नॉलेज ब्लॉक आ गया, तो वो फिर फंक्शन आपके तरीके से नहीं करेगा। सो आप क्या करते हो अपने दिमाग को थोड़ा चिल?
देखिए, सबसे पहले जो Trading में दिमाग को अगर कूल रखना है तो पोजीशन साइजिंग एक चीज़ होती है, उसको मैं अपना नियंत्रित रखता हूँ। यानी कि अगर मेरे पास एक लाख रुपया है तो मैं एक लॉट में काम करता हूँ, या मैं तो जो करता हूँ मैं तीन लाख रुपए में एक लॉट में काम करता हूँ।
हम्म।
जबकि जो लोग लॉस में हैं, जो मेरा तजुर्बा कहता है, लोग एक लाख में दो लॉट में काम करते हैं। वो कहते हैं कि मार्केट से लेवरेज मिल जाता है, हम इधर ऑप्शन बाय कर लेते हैं, दो लॉट Future बाय कर लेते हैं।
हम्म।
तो आप 20 लाख का प्रोडक्ट लेवरेज पे लेके एक लाख में कर रहे हैं, वो पाँच परसेंट हिला तो आपका तो सुपड़ा साफ है। तो मैं तीन लाख होते हैं तो एक लॉट में काम करता हूँ, कम कमाई है ना, लेकिन अगर आज मैं लॉस में भी हूँ तो मेरी कैपिटल का दो परसेंट ही लॉस है, तो वो मैं अपना कमा सकता हूँ।
समझ गया। राइट। हम्म।
लोग क्या कर रहे हैं, कम पैसे में बहुत ज़्यादा कमाना है उन्हें। तो पहले तो लोगों को ये समझना पड़ेगा कि ये लॉटरी जुआ सट्टा नहीं है। आज मैं पचास लोगों से, मेरे से बहुत लोग सीखने आते हैं, लोगों से मैं पूछता हूँ stock market क्या है, किसी के पास जवाब नहीं है। When you are investing in a company, you are becoming partner of that company.
Right.
आज अगर मैं रिलायंस में इन्वेस्ट करता हूँ या मैं टाटा में इन्वेस्ट करता हूँ, तो ये नहीं है कि मैंने कोई जुआ करा है, मैं उनका लेजिटिमेट पार्टनर बना हूँ।
तभी जब क्या होता है कि आप पार्टनर बनते हैं तो आपका जो कॉन्ट्रैक्ट नोट आता है उसमें एक स्टैम्प ड्यूटी भी होती है। जैसे हम ज़मीन खरीदते हैं तो स्टैम्प ड्यूटी देते हैं ना, because it's a transfer of ownership.
Right
तो जहाँ भी ओनरशिप ट्रांसफ़र होगी वहाँ सरकार आपसे स्टैम्प ड्यूटी लेती है। तो स्टॉक्स में भी आपको स्टैम्प ड्यूटी देनी पड़ती है। क्यों देनी पड़ती है? Because it's a transfer of partnership. आपने तीन हज़ार रुपये का एक शेयर लिया, यानी कि आपने कंपनी की तीन हज़ार रुपये की पार्टनरशिप बन गए। ये बात अलग है कि वो तीन हज़ार रुपये उस कंपनी के साइज़ के हिसाब से कुछ नहीं है, लेकिन कंपनी आपको वही रिगार्ड देगी जो उनका एक लाख शेयर लेके बैठा है, वो भी उतना ही बड़ा एक, मतलब स्टॉक होल्डर है, इन्वेस्टर है, और आप भी वही हैं।
राइट पार्टनर है। ओके
हम में और श्री मुकेश अंबानी जी में फ़र्क ये है कि उनके पास वो तीन तीन हज़ार के इतने शेयर हैं कि वो मालिक बन गए, हम उनके साथ तीन हज़ार रुपये दे के पार्टनर बन गए।
हम्म।
ये फ़र्क है।
लेकिन मैंने पूछा आपसे कि दिमाग को ठंडा रखने के लिए,
हाँ, दिमाग को ठंडा रखने के लिए मैं बता रहा था। तो पहले तो मैं पोजीशन साइजिंग को कंट्रोल करता हूँ, तो मेरा कभी भी लॉस इतना नहीं होता कि मेरा दिमाग कभी भी आउटरेज पे आ जाए।
पैसे के अलावा बताओ आप मुझे कि चिल करने के लिए आप क्या करते हो?
चिल करने के लिए जी, जब जिस दिन मेरे को मन नहीं होता मैं Trading ही नहीं करता। मुझे किसी डॉक्टर ने नहीं कहा कि मुझे रोज़ Trading करनी है, पहली चीज़।
हाँ।
दूसरा, I am a foodie, तो मैं कहीं भी खाना खाने बढ़िया जगह निकल जाता हूँ और मैं अपने आप को उससे शांत और तृप्त रख लेता हूँ।
हम्म। मूवीज़ देखने का शौक है आपको?
बहुत कम, लेकिन हाँ, क्योंकि बच्चे हैं, फैमिली है, वो इंसिस्ट करते हैं तो मैं चला जाता हूँ। लेकिन आप मुझसे परसों जो मूवी देखी थी और आज पूछो तो मुझे ध्यान नहीं है।
लेकिन फिर भी कोई ऐसी मूवी जो रिसेंट टाइम में आपने देखी हो, आपको बड़ी पसंद हो?
नहीं जी, नहीं आंसर कर पाऊँगा।
पैसों की इतनी सारी बात कर रहे थे, यूं जैसे ही मैंने थोड़ा <laughs> पिक्चर की बात करी तो इसके बारे में तो मेरे को ज़्यादा है।
हाँ, इसमें ज़रा नहीं मैं मदद कर पाऊँगा, सॉरी।
कोई नहीं सर, आपने स्टोन्स भी पहने हुए हैं, सो डू यू बिलीव कि थोड़ा इससे भी हेल्प होती है पैसा कमाने में? और कौन कौन से स्टोन्स हैं ये भी?
देखो जी, ये तो मैंने इधर तो डायमंड पहना हुआ है, तो ये तो इसकी तो कोई मतलब ज्वेलरी वैल्यू नहीं है, ये तो नहीं नहीं, ये शादी के बाद मैंने खुद ही बनवा लिया था।
हाँ। तो शादी का है किसी उसका है ये?
और ये जो है, ये अभी क्योंकि दो तीन साल पहले I was going through a very rough patch of my life, तो आदमी कहीं ना कहीं कभी पंडित के पास चला जाता है, तो उसने कहा जी ये पहन लो, मैंने पहन लिया, लेकिन जब पहना था तब कोई फ़र्क नहीं हुआ था, या हो सकता है उसने फ़र्क करने में तीन साल लगा दिए।
हम्म।
<laughs> तो मैं इसको आउटराइटली रिजेक्ट भी नहीं कर सकता और मैं ये भी नहीं कह सकता कि हंड्रेड परसेंट इसी की वजह से है, लेकिन हाँ, अगर तीन साल जब से पहना है तब मैं और आज मैं देखूँ तो फ़र्क तो है।
कौन से स्टोन है आइडिया?
एक नीलम है जी और एक ये पन्ना है।
हाँ, कहते हैं नीलम भी जिसको सूट कर जाए फिर वो करोड़ों में ही खेलता है, तो मेरे को लगता है कि
अब ये तो देखो जी मैं, हाँ, लेकिन मैं भगवान का बहुत मतलब फर्म बिलीवर हूँ और मैं हर किसी से ये कहना चाहता हूँ जो ट्रेड कर रहा है, जो ट्रेड नहीं कर रहा, सुबह उठ के भगवान, और वो किसी भी रिलीजन्स का हो सकता है, मतलब ये कोई मैं ये नहीं कह रहा कि हिंदुत्व हो या कोई और रिलीजन हो या कुछ हो, आप क्रिश्चियन हैं, आप मुस्लिम हैं, आप जिस भी भगवान को मानते हैं, जिस भी ऊपर वाले को मानते हैं, उसका शुक्राना करना, if you adopt this habit things will come easy for you.
हाँ।
जो भी भगवान है, जिस भी हाल में आप हैं, जिस भी स्थिति में हैं, उस रब का शुक्राना करना ज़रूरी है।
राइट। सो आपका इतना पैसा मार्केट में रोज़ लगता है, नींद कैसी आती है आपको रात में?
जी, मैं तो Intraday प्लेयर हूँ ना जी, मैं तो पैसा रख वापस घर ले आता हूँ,
तो किसी दिन ऊपर नीचे अगर कुछ हो गया तब टेंशन होती है रात में?
कोई टेंशन नहीं है, because this is part and parcel of my business.
ये सवाल मैं इसलिए पूछ रहा हूँ क्योंकि कई लोग ऐसे होते हैं ना जो इन्वेस्ट करते हैं, लॉस हो गया उनके पोर्टफोलियो में, उनको लॉस दिख गया, वो या तो रुक जाते हैं इन्वेस्ट करना या फिर वो उनके दिमाग में गलत थॉट्स आने लगते हैं कि अब तो हम गए। तो ऐसे लोगों को आप क्या बोलोगे?
देखिए रोहन जी, मैंने ना अपने एक दो पॉडकास्ट में पहले भी बोला है कि अगर किसी के पास दस लाख से कम की पूंजी है, उसे अपना दिमाग लगाना ही नहीं चाहिए इन्वेस्टिंग, Trading, इसमें उसमें किस में। उसकी वजह क्या है कि आज हम चलो आपका एग्जाम्पल लेते हैं, मैं एक हाइपोथेटिकल बात करता हूँ, हम ये छोड़ देते हैं कि आप क्या जॉब करते हैं, मैं मान लेता हूँ कि आप एक पढ़े लिखे आदमी हैं, ग्रेजुएट ही हैं आप सिर्फ, ठीक है, और आप एक कंपनी में जॉब करते हैं जहां आपको पचास साठ हज़ार रुपये सैलरी मिल सकती है, ठीक है।
उतना ही हो सर। ठीक है।
अभी हम ये बात नहीं कर रहे, प्लीज़ डोंट बी ऑफेंडेड कि आप क्या कमाते हैं, मैं उस पर नहीं क्वेश्चन कर रहा, लेकिन मैं मान लेता हूँ आम जनता की कि उसे पचास साठ हज़ार रुपये मिलते हैं।
नहीं नहीं सर। हाँ।
अब वो सोचता है कि मेरे पास दस लाख रुपए हैं और मैं जो हूँ इन्वेस्टिंग या Trading या जो मर्जी कर लूँ, ठीक है। तो एक तरफ डेटा हमारा क्या कहता है, जो सेबी और एनएसई और सब चिल्ला चिल्ला के कह रहे हैं कि नब्बे परसेंट लोग लॉस में हैं, तो इट इज़ वेरी अनलाइकली कि आप प्रॉफिट में उस दस लाख से आ पाएंगे।
नाइन्टी परसेंट, नाइन्टी परसेंट लोग लॉस।
आ जाएं बहुत अच्छा है, नहीं तो हम मान के चलते हैं कि पॉसिबिलिटी दस परसेंट की है।
ठीक है।
तो जहां सक्सेस रेट इतना कम है वहां मैं क्यों तलवार की धार पे चलूं, ठीक है। तो इस पैसे को मैं लोगों को सजेस्ट करता हूं कि ऑप्टिमम लेवल पे इसे म्यूचुअल फंड में दे दो,
ठीक है।
क्योंकि अगर आप मेरे से सीखोगे या मैं कर रहा हूं तो मैं कितना कमा पा रहा हूं, बीस से चौबीस परसेंट, यानी कि महीने का दो परसेंट। अब अगर मैं इस दस लाख के धंधे में लग गया तो मैंने वो अपॉर्चुनिटी कॉस्ट भी छोड़ दी जो मुझे पचास साठ हजार रुपये तनख्वाह मिल सकती थी।
हम्म। हम्म।
तो बेटर ये है कि मैं इस पे पंद्रह से अट्ठारह परसेंट या तेरह से पंद्रह परसेंट म्यूचुअल फंड से कमा लूँ और साठ हजार इससे कमा लूँ, तो आपने मेरे से ज़्यादा कमा लिया।
राइट।
हम्म।
You getting my point?
Right sir.
जैसे एक आदमी से, एक स्कूल के दो मास्टर थे, तो एक मास्टर ने दूसरे से बोला कि अगर मुझे अंबानी जी की सारी धन दौलत, सारा साम्राज्य मिल जाए तो मैं अंबानी से ज़्यादा कमा सकता हूँ। दूसरा शौक में आके गिर गया, भाई ये कैसे? बहुत समझने के बाद उसने कहा, भाई तू समझा मुझे कैसे, ये तो भाई बड़ी इंटरेस्टिंग बात है। बोला मैं शाम को दो ट्यूशन भी पढ़ाऊंगा ना, जो अंबानी जी नहीं पढ़ाने वाले।
वो तो मेरा है ही अंबानी जी वाला, उसके ऊपर के ट्यूशन के पैसे हो गए।
तो, तो इसलिए जो आप नौकरी कर रहे हैं वो तो आप करते ही रहिए, प्लस म्यूचुअल फंड इन्वेस्ट करके पैसा कमा लीजिए।
राइट।
म्यूचुअल फंड है, लिक्विड फंड है, stock market है। दूसरा जो आपका सवाल था, मैं अब उस पर आता हूँ डायरेक्ट, कि लोगों को तकलीफ होती है अगर वो लॉस में है तो पहले तो ये समझना पड़ेगा इन्वेस्टिंग कितने दिन की होती है।
हम्म।
इन्वेस्टिंग का मतलब होता है दो से पाँच साल। अब आपने कोई स्टॉक लिया, वो छः महीने में आपको लाल रंग दिखा रहा है, यानी कि लॉस में आ गया, अब आपका बीपी ऊपर नीचे हो रहा है, that means you are not a right person for investing, you should not invest.
Okay.
अगर आपका होराइजन ही दस साल का है तो आप इन्वेस्ट करिए, पाँच साल का है तो इन्वेस्ट करिए। अगर इससे कम में आपका वो है तो छः परसेंट पे भाई एफडी कर दो, आठ परसेंट पे कर दो, पापा मम्मी के नाम से कर दो, नौ परसेंट आठ परसेंट पे, वो ज़्यादा समझदारी है रादर देन कि अपना टाइम लगाओ।
नौ परसेंट।
क्योंकि होगा क्या अगर आपके अंदर पेशेंस नहीं है, मान लो आपने इंडिया की सबसे अच्छी कंपनी रिलायंस का ही शेयर लिया तीन हज़ार का, सत्ताईस सौ आ गया, अब आपका तो भाई बीपी हिल रहा है, छः महीने हो भी गए, पैसे की अपॉर्चुनिटी कॉस्ट भी नहीं मिली और ये तीन सौ रुपये टूट भी गया, यानी you have lost ten percent.
हम्म। Right.
तो अब क्या हुआ, दस परसेंट तो आपने पैसा खो दिया, कमाने वाले थे पंद्रह परसेंट, तो अब ये अगर यहाँ से पंद्रह बचे पड़ेगा तो that means आपका कहीं ना कहीं ना मैथमेटिक्स गलत हो गया।
हम्म।
तो इसलिए investing is also for people who have stable mind and conviction, क्योंकि इन्वेस्टिंग हिंदुस्तान में 99% लोग बोरोड कन्विक्शन पे करते हैं। अभी बोरोड कन्विक्शन क्या है रोहन भाई, या तुम्हारे, तुमने बहुत पैसे कमा लिए stock market से, तुम दो स्टॉक बता दो।
हम्म। हाँ।
अब आपने मुझे बताए, मैं घुस गया। आपने मुझे कब बताए? जब आप उसका जूस निकाल चुके हो।
निकाल चुका था। राइट।
और हिंदुस्तान में एक ये बहुत बड़ी परपाटी है, यानी कि एक चलन है कि टाटा मोटर सारी दुनिया को पता था कि भाई अच्छी कंपनी है, बाहर फोर्ड को भी खरीद रही है, वो फोर्ड कह रहा हूँ, ये जेएलआर जिसे बोलते हैं, जैगवार लैंड रोवर भी खरीद लिया है उसने।
खरीद लिया है।
तब तक भाई कोई उस पर, जब वो डेढ़ सौ दो सौ रुपये पे चल रहा था स्टॉक, तो उसका कोई खान लेने वाला नहीं था। अब सब सात सौ पे मेरे को फ़ोन करके पूछते हैं कि यार टाटा मोटर अच्छा है। क्यों? टाटा मोटर आपको तब क्या लग रहा था कंपनी बंद हो जाएगी,
सही बात है।
तो people have no conviction on their own self. 200 में नहीं लेंगे, 700 में भागते हुए लेंगे। अब 700 वाला में तो लोग प्रॉफिट बुक करके 500 लेके आ रहे हैं उसे, तो आप कहेंगे 200 का नुकसान हो गया।
हम्म। आपने सर ज- जो ये बात करी, इससे मुझे लगता है कि अगर आप लोगों को बता सके कौन सी ऐसी गलतियां हैं जो सबसे ज़्यादा लोग करते हैं ट्रेड के टाइम, जो कुछ ऐसी एरर्स जो आप देखते हैं जब लोगों से बात करते हैं कि ये गलतियां तो मैक्सिमम लोग करते ही हैं ट्रेड करते हुए या फिर स्टॉक में इन्वेस्ट करते हुए।
फोमो नहीं होना चाहिए। फोमो का मतलब है कि as fear of missing out, यानी कि अगर मान लो कोई चीज़ 100 पे लेनी है, वो 120 आ गई तो भैया छोड़ दो, वो कल दोबारा 100 पे मिलेगी तब ले लेंगे, नहीं तो कल कुछ और मिलेगा 100 पे।
yes. हम्म। हाँ,
मुझे क्यों 20% या 15% या क्योंकि ऑप्शन में लोग ज़्यादा करते हैं ना, मैं उस उससे कह रहा हूँ कि अगर बाय करना है तो भाई 200 पे कुछ बाय करना है, 260 हो गया तो छोड़ दो उसे, कल भी मार्केट चलेगा तब कर लेंगे,
पेशेंस रखो थोड़ा।
पेशेंस रखो। और दूसरा 100 पे जब वो है और वो अगर 98 आ गया तो कन्विक्शन इतना स्ट्रांग होना चाहिए कि ये तो 200 से 300 जाएगा। तो स्टेडी आपकी कंफर्मेशन कंफर्म होनी चाहिए, प्लस कन्विक्शन होना चाहिए, प्लस डर नहीं होना चाहिए।
हम्म हम्म।
इसीलिए भगवान का धन्यवाद दो ताकि भाई थोड़ा मन शांत रहे। जो लोग मेडिटेट करते हैं they are very good traders, जो लोग ध्यान लगाते हैं they are very good traders, जो लोग चुप बैठते हैं थोड़ा भी they are very good traders.
okay. आप करते हो मेडिटेट?
मैं मेडिटेट नहीं करता, लेकिन मैं एक घंटा अपने जीवन में, मतलब 24 घंटे में से एक घंटा मौन जरूर रहता हूँ।
अच्छा।
तो उसमें क्या है, यू कीप ऑन थिंकिंग. वो जो विचार आते हैं वो मुझे तो विचार भी वही आते हैं कि यार आज मैंने ये गलती करी थी तो कल मैं शायद इससे बेटर परफॉर्म कर सकूं, या हम इसको क्यों नहीं लिया मैंने, अगर मैं यहाँ लेता तो चार्ट ऐसे बोल रहा था।
हम्म।
तो मेरे तो अब विचार भी ऐसे हो गए हैं कि मतलब हाँ,
सेल्फ कॉन्वर्सेशन करते हो आप उस टाइम पे? वैसे आप किसी स्पिरिचुअल गुरु को फॉलो करते हो?
मैं एक हैं गुरुजी, मैं उनको मानता हूँ।
अगर आप बताना चाहो कौन है?
हमारे गुरुजी हैं जो आपने हर कार के पीछे गुरुजी लिख के देखा होगा, छतरपुर, छतरपुर गुरुजी।
अच्छा, जी जी जी, छतरपुर वाले गुरु जी, आप उनको फॉलो करते हो
मैं उनको पिछले 12-13 साल से फॉलो कर रहा हूँ डेडिकेटेडली।
डेडिकेटेडली? आप जाते भी हो मंदिर, बड़े मंदिर?
मंदिर भी जाता हूँ जी मैं, बड़े मंदिर। मेरी वहाँ कुछ टाइम सेवा भी रही। आई वॉज ऑनर्ड कि मैं वहाँ सेवा कभी कर पाया। और that is one place which is full of peace.
So sir, do you think कि गुरु जी की ग्रेस की वजह से भी आपको फ़ायदा हुआ है?
बिल्कुल जी, सारी कृपा है। और बहुत कुछ हमने पाया है, तो वो महिमा है उनकी, इसमें कोई डाउट नहीं है।
राइट। 21 दिन में पैसा डबल, ऐसी कोई स्कीम बता दो।
हाँ, स्कीम है,
बताओ।
जो करवा रहा है उसका डबल है, आपका नहीं हो सकता।
<laughs> अगर मुझे डबल करना है तो क्या तरीका है?
कोई तरीका नहीं है, कोई तरीका ही नहीं है।
नहीं।
हमारे मार्केट में भी ना आज किसी शेयर पे बीस परसेंट का सर्किट लग गया मान लीजिए, कल भी लग गया, तो सेबी उसे कहती है भैया बल्कि अगले दो दिन दस का लगेगा, फिर पाँच का लगेगा, ताकि अगर कोई स्पेकुलेशन भी कोई चल रही हो तो वो उस पर भी नज़र है।
हम्म।
तो पैसा इक्कीस दिन में कैसे डबल हो सकता है? हाँ, मान लीजिए आप बैंक निफ्टी शॉर्ट या लॉन्ग करके बैठे हैं और बाजार आपकी धारा में चल जाए, तो then there is a possibility कि पैसा डबल हो जाए। अगले दिन भी हो सकता है, फिर इक्कीस दिन की भी वेट नहीं करनी। लेकिन that requires a very deep market study and very deep knowledge of charts, जो मेरे अंदर नहीं है।
hmm. ओके।
मैं अपनी कमियों को और क्षमताओं को पूरी तरह जानता हूँ और मैं ऐसा कोई गैम्बल करता भी नहीं, क्योंकि मुझे ये पता है कि इक्कीस दिन में जिन लोगों ने ये काम करा कि कल ऐसा करेंगे, जैसे अभी मैं आपको उदाहरण देता हूँ बिल्कुल ताज़ा ताज़ा, चवालीस लाख करोड़ की कैपिटल एक दिन में वाइप आउट हो गई।
हम्म। जी। हम्म।
चार जनवरी को, तीन जनवरी मतलब तीन, तीन जनवरी कह रहा हूँ सॉरी, चार जून को जो ये नीचे को मार्केट गिरा, उससे पहले जो एक वो आया था एग्जिट पोल, उसमें ये दिखाया गया कि सब बिल्कुल एकदम चार सौ सीट आ गई और बिल्कुल एक साइडेड वो आ गया।
गया।
उससे पहले लोग लॉन्ग पोजीशन में गए थे, जब वो बाजार गिरा चवालीस लाख करोड़ की वो वाइप आउट हो गई। और ये मेरी फिगर नहीं है, ये पब्लिक डोमेन पे है, सेबी और एनएसई ने डेटा दिया है। तो जिन लोगों ने इस एंटिसिपेशन में पैसा लगा के लेवरेज लेके बड़ी बड़ी पोजीशन करी, उनके तो सुपड़े ही साफ हो गए। और केवल कितना मार्केट केवल दस परसेंट गिरा था, दस भी पूरा नहीं हुआ, दस पे सर्किट लग जाता, नौ परसेंट से ही लौट गया था।
हम्म। हम्म। Sir, now we have BJP की सरकार, सो डू यू थिंक कि अब जो सरकार आई है उसकी वजह से आने वाले टाइम में, if I talk about three years और four years from now, so how do you think कि मार्केट कैसे परफॉर्म करेगा?
देखिए, मार्केट तो बहुत अच्छा परफॉर्म करेगा। उसकी वजह क्या है कि ये गवर्नमेंट, हालाँकि देखिए हंड्रेड परसेंट कोई नहीं होता, लेकिन ये गवर्नमेंट इंफ्रा पे बहुत पैसा खर्च कर रही है, सड़कों पे बहुत पैसा खर्च हो रहा है।
हम्म।
अब केवल सड़क नहीं बनती, जैसे यहाँ से देहरादून तक अगर मान लीजिए एक सड़क बन गई, तो वो केवल सड़क नहीं है, उससे आपको और मुझे फ़ायदा नहीं होगा।
हम्म।
जो लोग वहाँ रहते हैं उनके लिए बिजनेस डेवलप हो गया, टूरिज्म बढ़ गया, होटल्स बढ़ गए, और दिल्ली से लोग जाके वहाँ रहने लग गए, ऑक्यूपेशन बढ़ गई।
होटल्स बढ़ गए, ऑक्यूपेशन बढ़ गया,
फिर जब वहाँ पे ये सब कनेक्टिविटी हो गई तो दिल्ली वालों ने जाके वहाँ घर ले लिए। अब वहाँ की इन्वेस्टमेंट बढ़ गई, तो ज़मीन का रेट चालीस हज़ार था, वो डेढ़ लाख पहुँच गया, तो वहाँ के रेजिडेंट्स को फ़ायदा हो गया, लोकल्स को फ़ायदा हो गया।
इन्वेस्टमेंट कर लिया।
फिर वहाँ जो मजदूर थे वो घर बनेंगे, होटल बनेंगे, ये होगा तो उससे होगा, सीमेंट लोहा ये बिकने लगेगा।
हम्म।
तो एक सड़क जो बनी उससे कितने लोगों की ज़िंदगी कन्वर्ट हो गई। सेकेंडली, देहरादून और सहारनपुर में मान लो, मेरे को नहीं पता क्या है, मैं मान के चलता हूँ, चलो हम कहते हैं पचास किलोमीटर अंतर है या साठ सत्तर है, तो वो एक मतलब ट्विन टाउन बन गए अपने आप,
राइट। सहारनपुर भी डेवलप हो गया।
डेवलप हो गया।
हम्म।
जितने हाईवे पे शहर आते गए वो सारे डेवलप होते गए।
राइट।
तो आप आज से दस साल पहले किसी भी शहर में चले जाइए और आज जाइए तो वो कितना एक्सपेंड हो गया। आप जयपुर का उदाहरण लीजिए, इतना सा जयपुर था, आज पूरा फैल गया।
कितना बड़ा
क्यों? क्योंकि रोड का इंफ्रा बन गया चारों तरफ। मैं गाज़ियाबाद रहता हूँ, जब मैं गाज़ियाबाद में आया था तो गाज़ियाबाद से चार किलोमीटर में पूरा गाज़ियाबाद समेट जाता था। आज बीस किलोमीटर भी हम आ जाते हैं तो गाज़ियाबाद ख़त्म ही नहीं होता।
खत्म नहीं होता।
यही नहीं पता लगता कि गाज़ियाबाद कब ख़त्म हुआ, दिल्ली कहाँ शुरू हो गया।
सो आपको लगता है कि आने वाले टाइम पे बूम करेगा?
बिल्कुल। सेकेंडली, जब इंडस्ट्री में पैसा आएगा, लोगों के पास पैसा आएगा, तो वो पैसा कहीं ना कहीं मार्केट में आएगा। अब मैं मार्केट जब बोलता हूँ तो मार्केट केवल स्टॉक मार्केट नहीं है। मान लीजिए आज आपके पास दस लाख रुपए हैं, आपकी एक ज़मीन है डेढ़ करोड़ की, वो बिक गई, तो यार आप भी गाड़ी खरीदोगे, कपड़े खरीदोगे, लग्जरी के आइटम खरीदोगे, घर में एसी लगाओगे, जो भी मतलब एक आदमी उस पैसे का यूज़ कर सकता है।
करेगा।
और अगर वो एक करोड़ की एफडी कराएगा तो वो पैसा देश की उसमें लगेगा, क्योंकि बैंक भी उसे फर्दर कहीं इन्वेस्ट करेंगे।
हम्म। राइट।
आपको अगर वो छः आठ परसेंट देंगे तो खुद बारह परसेंट पे इन्वेस्ट करेंगे ना, तभी तो आपको दे रहे हैं।
राइट। हाँ।
तो वो पैसा फिर इंडस्ट्री में आएगा, इंडस्ट्री में आएगा तो फिर बिजनेसमैन उस पैसे को यूज़ करके तरक्की करेगा, फिर वो पैसा घर खरीदेगा। तो ये चेन है, मनी कीप्स ऑन फ्लोइंग।
हम्म।
तो कहीं भी एक जगह डेवलपमेंट शुरू होती है तो वो पैसा धीरे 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 मार्केट के सर्कल में आता है और उससे सबका फायदा होता है।
हम्म। ठीक है।
इसीलिए कहते हैं देश बढ़ रहा है।
सर आपने जो बात बोली बिल्कुल जेन्युइन भी है वो, लेकिन इस टाइम पर मार्केट में दो बहुत बड़े प्लेयर्स हैं, अंबानी और अडानी, जो गवर्नमेंट के साथ काफ़ी क्लोजली काम भी करते हैं। सो डू यू थिंक कि इनके शेयर्स अभी भी लेके डाल दें तो आगे चल के प्रॉफिट ही है?
हम अडानी और अंबानी को पर्टिकुलरली क्यों पकड़ रहे हैं?
हम्म।
हम ये क्यों नहीं करते कि निफ्टी के जो पचास शेयर हैं उसमें से टॉप ट्वेंटी में पैसा डाल दें? ये जो आज हम पॉडकास्ट कर रहे हैं, अगर ये डेटा इतना फ्री नहीं होगा तो हमारी तो व्यूअरशिप ही नहीं आएगी। कितने लोग इंटरनेट पे जाके लैपटॉप के सामने, ये तो आज हर आदमी के हाथ में आ गया ना जी।
You are working on five G और आपका एक जी बी डेटा फ्री है, उसके बाद भी फाइव जी अनलिमिटेड फ्री है, तो आप देखो कितना आसानी से लोग देख पा रहे हैं।
हम्म।
अगर ये नहीं होता, आप तीन साल पहले देखो यूट्यूब की क्या व्यूअरशिप थी और आज देखो कंटेंट कितना कंज्यूम हो रहा है, देखो आप।
हम्म। तो इससे क्या कहना चाह रहे हो आप?
इससे ये कहना चाह रहा हूँ कि उसका तो अंबानी का तो जो भला हुआ सो हुआ, लेकिन उससे एंसिलरी इंडस्ट्री कितनी बढ़ गई। आज डिजिटल क्रिएशन में आप और हम आ गए, हमें यहाँ से कुछ ना कुछ कमाई होगी, तो वो because data is cheap.
हम्म। Right.
अगर वो ही नहीं होता और हमारे पास एक जीबी डेटा होता पूरे महीने में, तो क्या कोई भी आदमी अपने मोबाइल फ़ोन पे आधे आधे घंटे का पॉडकास्ट देखता, चार चार घंटे रील स्क्रॉल करता? सो इट्स ए चेन. कोई भी डेवलपमेंट, कोई भी अच्छा काम देश में होता है, आप अंबानी और अडानी को लोग गालियां देते हैं, आज से दस साल पहले आप एयरपोर्ट्स की हालत देखो और आज देखो, हमारे एयरपोर्ट फाइव स्टार होटल लगते हैं।
हम्म। राइट।
अभी आई वॉज इन बेंगलोर, भाई मुझे लगा मैं कहाँ आ गया दुनिया का। मैं कहता हूँ I have visited Singapore, I have visited, मतलब मैं दुनिया पूरी दुनिया घुमा हूँ ऑलमोस्ट। बेंगलोर से अच्छा मुझे एयरपोर्ट दिखाओ। मुझे लगता था हांगकांग सबसे अच्छा है। ऑनेस्ट रिव्यू दो आप बेंगलोर का एयरपोर्ट। तो ये जो पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप होती है, इसमें देश को नए आयाम मिलते हैं।
हम्म।
इसको आप अंबानी अडानी या प्रो बीजेपी या इसको ना देखते हुए हम डेवलपमेंट देखें, what kind of development these guys are bringing to the to our country.
Right.
और दूसरा मैं तो कहता हूँ रोहन भाई, आप करो ना, आप कहो कि मैं ठेका लेता हूँ, आप उतने कॉम्पिटिटिव दो, आपको भी मिलेगा वो ठेका। आज रेलवे में अडानी इतना काम कर रहा है, अंबानी जी के मतलब मैं तो ब्रांड देख देख के ही दुखी हूँ कि मतलब इतने ब्रांड, इतने ब्रांड, जो ब्रांड देखो अंबानी जी, लेकिन आप देखो they are making things easy for public.
Right.
जो ब्रांड हम लोग, जब मैं छोटा था, जो ब्रांड हमारी रीच में ही नहीं थे, हम सिर्फ फिल्मों में देखा करते थे, वो आज आपके घर पहुंच गया है। जब मैं छोटा था मुझे नहीं पता था लुई विटॉन क्या होता है, टॉमी हिलफिगर क्या होता है, ब्रांड तो ये तब भी थे ना, बट आज मेरा बच्चा इनकी टी शर्ट पहन रहा है।
हर एक इंसान के लिए एक्सेसिबल हो गया sir. I think because India grow कर रहा है इसलिए इनके कॉस्टिंग भी काफ़ी कम हो गई है अब।
यस, कंजम्पशन है ना भाई, वही वाली बात है, whenever there is a mass consumption price has to come down.
कंजम्पशन है।
ये तो इकोनॉमी का सिद्धांत है।
राइट।
सप्लाई मतलब डिमांड बढ़ेगी तो उधर सप्लाई भी कंट्रोल होगी, प्राइस कम होएगा, कॉस्टिंग कम होएगी।
राइट। सर मल्टीपल वॉर्स जो हैं वो अभी चल रही हैं देश में, अलग अलग देशों में।
जी
सो, आपको लगता है कि वॉर आने वाले टाइम पर मार्केट को काफ़ी इफेक्ट करेगी अगर कोई कंक्लूजन निकलता है या और वॉर्स होती हैं तो?
देखिए, मार्केट जो होता है ना वो बड़ा मैच्योर होता है।
हम्म।
वॉर हुई, दो दिन मार्केट गिरा, अब उसे पता लग गया भाई जो मैक्सिमम डिस्ट्रक्शन होनी थी वो यहाँ तक है। मार्केट ने उसे फैक्टर इन किया, मार्केट आगे बढ़ गया। कोरोना हुआ, आपको मैं उदाहरण देता हूँ ताकि ऑडियंस समझ सके।
जी।
पहली बार कोरोना हुआ, मार्केट में लोअर सर्किट लग के साढ़े सात हज़ार आ गई निफ्टी अपनी, बारह हज़ार से चल के साढ़े सात हज़ार आ गई। तभी पता लगा इंजेक्शन बन गया। मार्केट ने कहा ऐसी तैसी में जाओ सब, हमें तो आगे की राह दिख रही है। मार्केट पुराने सौरोज को भूल के आगे की पॉजिटिविटी की तरफ भागती है। This is something we should learn from market. Market कभी भी अपना दुखड़ा लेके नहीं बैठी रहती, हाई प्रॉफिट नहीं आया। आज इन्फोसिस ने कहा मेरा प्रॉफिट नहीं आया, उसने कमेंट्री दी, अगले दिन शेयर भाग जाता है।
हम्म।
तो वॉर हुई, लोगों को पता लगा भाई ये डिस्ट्रक्शन यहाँ हो गई, लेकिन अब इसके लिए रोते थोड़ी रहेंगे, आगे भी तो बढ़ना है।
राइट।
मार्केट आगे बढ़ गया, मार्केट तो देखिए बिल्कुल हाई पे खड़ा है, हमारा भी यूएस भी, क्योंकि ये सब चीज़ें मार्केट में फैक्टर इन हो गई, उन्हें पता लग गया भाई इसका ये मैक्सिमम हो सकता है। तीन तीन वॉर चल रही हैं, लेकिन फिर भी ऑल टाइम हाई पे ही चल रहे हैं ना।
ऑल टाइम हाई है।
तो कोरोना का मैं आपको बता रहा था, कोरोना हुआ साढ़े बारह से हम साढ़े सात हज़ार पे आए, पता लगा इंजेक्शन बन गया, जबकि पहले लॉकडाउन में मेजर कैजुअलिटीज़ नहीं थी, लोग मरे नहीं थे।
हम्म। राइट।
दूसरी बार लॉकडाउन हुआ, मार्केट में कोई उसका सेंटिमेंट नहीं आया, ना मार्केट गिरा, ना मार्केट ने उसको वो किया, क्योंकि तब तक वर्क फ्रॉम होम चल रहा था, दुनिया अपना कोरोना के साथ जीना सीख चुकी थी, लोग मर रहे थे, लेकिन मार्केट चल रही थी, मार्केट फिर भी बढ़ती रही।
हम्म। राइट।
मार्केट में कोई लोअर सर्किट नहीं लगा सेकंड वेव में, जबकि मरे लोग सेकंड में है, फर्स्ट में तो कोई मरा ही नहीं था क्योंकि सब लोग घर में ही बैठे थे।
राइट।
तो मार्केट हमेशा फॉरवर्ड लुकिंग होती है।
आपने ईवी की बात करी अभी, मेरे को ईवी के बारे में पूछना भी था आपसे कि ईवी एक ऐसी मार्केट है जिसके बारे में सब बात कर रहे हैं।
जी। जी।
अब गाड़ियां रोड पर आ भी गई हैं, गडकरी साहब जो है उनका विजन भी है कि आने वाले साल पे प्रॉपर ईवी कर देंगे, पेट्रोल और डीजल को हटा ही देंगे।
जी। जी।
सो डू यू थिंक कि अभी जो स्टॉक्स ईवी से रिलेटेड हैं, जिन जिन चीज़ों में ईवी के लिए यूज़ होंगे जो कंपोनेंट्स, उनमें इन्वेस्ट अभी कर देना चाहिए, और कौन से ऐसे हैं जो आप बताना चाहोगे?
ईवी, मैं किसी पर्टिकुलर स्टॉक का नाम नहीं लूंगा बिकॉज मैं सेबी रजिस्टर्ड नहीं हूँ, बट हाँ मैं आपको सेक्टर बताऊंगा, ये सेक्टर बूम करेंगे करेंगे मार्केट में।
यस।
ईवी, रिन्यूएबल्स, सोलर। अभी मोदी जी ने प्राइम मिनिस्टर की वो तीसरी बार लेते ही कहा कि हम तीन करोड़ लोगों को घर देंगे।
हम्म।
घर देंगे का क्या मतलब है? कौन कौन से सेक्टर? अब आप देखिए, इसमें सोच के देखिए, घर देते वक्त कौन कौन से सेक्टर बढ़ सकते हैं। सबसे पहले आदमी घर खरीदेगा, यानी पैसा, बैंक।
हम्म।
हाँ।
लोनिंग बढ़ेगी ना।
राइट।
तीन करोड़ आदमियों में से पौने तीन करोड़ तो लोन लेने ही वाले हैं,
एग्जैक्टली।
चाहे वो छोटे हों, पाँच लाख, छः लाख, दस लाख, कुछ भी साइज हो, लेकिन all of a sudden bank के पास तो इतना बिजनेस आ गया तो बैंक बढ़ेगा। इसके बाद घर बना, हमें एक घर की पिक्चर दिख गई, ईंट, ईंट तो चलो ऑर्गेनाइज सेक्टर में नहीं है, सीमेंट, लोहा, राइट, बिजली की तारें, पंखे, इलेक्ट्रिसिटी।
हम्म।
तो समझ आ गई आपको, जो इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रिक डिस्ट्रीब्यूटर कंपनी भी बढ़ेगी, मीटर बनाने वाली कंपनी भी बढ़ेगी, बिजली की तार वाली भी बढ़ेगी, पंखा बनाने वाली भी बढ़ेगी, स्विच बनाने वाली भी बढ़ेगी, जो उसके साथ जुड़े हैं।
आयरन, सीमेंट, हम्म, ऑल कंपोनेंट्स जो भी उसके साथ जुड़े हुए हैं। ठीक है।
उसके बाद अब घर बन गए, आदमी आएगा, कैसे आएगा, सड़क बनेगी, तो अब आप सड़क के जो इंफ्रा स्टॉक हैं उसमें इन्वेस्ट कर सकते हैं। अब घर बन गए, सब हो गया, सैनिटरी वेयर भी लगेगा, टाइल भी लगेगी, ये इंडस्ट्री चलेगी।
<laughs>
तो आप ना, कोई चीज़ में रॉकेट साइंस नहीं है, बस थोड़ा सा हमें दिमाग लगा के सोचना होता है कि कोई भी जब अनाउंसमेंट होती है उसके रिपरकशंस किस किस जगह आएंगे, उसके कहाँ प्रोज एंड कॉन्स होंगे।
हम्म।
जैसे मोदी जी ने राम मंदिर बना, उन्होंने कहा जी हम सोलर लगाएंगे, देखो सोलर कहाँ से कहाँ पहुँच गया, सात सौ वाले शेयर चौबीस चौबीस सौ रुपये हो गए।
राइट।
सिर्फ एक, क्योंकि विजन दिया उन्होंने, अभी लगा नहीं है, लगेगा, लेकिन जिस जब अनाउंसमेंट हुई कि हम इतना बड़ा पैनल लगाएंगे, तो पैनल वाली जो फैक्ट्री है उसके पास ही बिजनेस आएगा ना sir ji.
Right.
This is the game.
As you said कि मार्केट जो है फ्यूचर देखता है, तो अनाउंसमेंट हुई, मार्केट ने फ्यूचर देख के उन शेयर्स को ग्रो कर दिया।
जी बिल्कुल।
राइट। सर, आप पर डे अभी जो इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं वो कितने की है, कितना पैसा आप पर डे मार्केट में लगा रहे हैं?
मैं trading करता हूँ जी। पहले आप फ़र्क समझिए कि trading में मैं पैसा डालता हूँ, पैसा निकाल लेता हूँ।
Right.
So that portfolio is around three crore rupees.
ठीक है।
जी।
अब इसमें पर डे कितना आप ट्रेड कर रहे हो?
बस मैं तीन करोड़ डालता हूँ, तीन करोड़ निकाल लेता हूँ, इसमें कोई कम ज़्यादा वाला सीन नहीं है। कभी दो अस्सी हुआ, कभी ढाई हुआ, मतलब वो वॉल्यूम मेरा वही रहता है।
सो पर डे आप तीन करोड़ की trading कर रहे हो।
जी।
सर, तीन करोड़ रुपए तक
तीन करोड़ रुपए मेरा पैसा है, टर्नओवर तो उसकी हो जाती होगी, मैं समझता हूँ हज़ार करोड़ या पाँच सौ करोड़ के आसपास, क्योंकि मैं तो फ्यूचर एंड ऑप्शन में करता हूँ ना, तो वो लेवरेज है।
हम्म। आप पोर्टफोलियो दिखा सकते हो एक बार अपना?
पोर्टफोलियो चलो आप थोड़ा सा,
क्योंकि आपने कभी दिखाया नहीं है पोर्टफोलियो, तो मुझे लगा एक बार आप दिखा,
मैंने किसी उस पर दिखाया तो नहीं है।
एक बार अगर आप दिखा दो पब्लिक को थोड़ा।
मोटा पैसा है, टाइम ले रहा है थोड़ा।
नहीं, वो पासवर्ड डालना पड़ता है। नहीं, रहने देते हैं रोहन जी, मतलब थोड़ा सा ना, मतलब I am not very comfortable in showing that.
मुझे दिखा दो, पब्लिक को मत दिखाओ, मुझे दिखा दो।
आप देख लो जी।
एक दो तीन चार पाँच छः, सर जीरो तो बहुत है। <laughs> लेकिन सर, अ, ये पूछना चाहूँगा मैं, ऑब्वियसली आपने जो इसकी बात करी, इतना पैसा आप तक कैसे पहुंचा कि आप इतना इन्वेस्ट कर पा रहे हो? वो सफ़र भी जानना चाहूँगा मैं कि इतने पैसे के आप तीन करोड़ रुपए एक दिन में मार्केट में लगा रहे हो, ये आए भी तो होंगे, ये कैसे आए?
जी। देखिए, अगर आप मेरे से 2015 तक का पूछेंगे तो आई वॉज अ वेरी, मतलब मैं अच्छे खासे लोगों में आता था, क्योंकि मेरा एक बहुत अच्छा चलता हुआ बिजनेस था जो मैं अपने फादर के साथ कर रहा था 95 से, when I did my class twelfth।
हम्म। Right.
तो तब भगवान की कृपा थी, मेरे पास अच्छा खासा बिजनेस था, मेरी फैक्ट्री भी थी, लोग भी काम कर रहे थे, और हम लोग जो सिरेमिक कलर्स बनाते थे, हम लोगों का रैंक अगर टॉप थ्री में या टॉप फाइव में करें तो उसमें मेरा नाम शुमार था।
जी।
I was doing very good. वो काम मैंने 2015 में बंद कर दिया। फिर मुझे लाइफ के डेंट लगने शुरू हुए और इतने हो गए कि मैं बिल्कुल ऑलमोस्ट सड़क पे आ गया।
हम्म।
और 2020 से पहले एक अच्छी बात थी जो जिस व्हाट वर्कड फॉर मी कि आप ब्रोकर को एक लाख रुपया दीजिए, ब्रोकर आपको दस लाख रुपए की लिमिट दे देता था।
हम्म।
तो मेरा पैसा गया भी बाज़ार में ही था, लॉसेज हुए थे। और फिर मैंने छोटे पैसे को वो दस टेन एक्स की लिमिट लेके, लेवरेज लेके, और उस टाइम में मैं सीख गया था काम। और बाई चांस ऐसा हुआ कि कोविड के बाद से बाज़ार वन साइडेड बढ़ता ही चला गया और आज तक बढ़ रहा है। तो वो जो रन था वो मुझे मिल गया टाइमली और मैंने ये पैसा बना लिया।
हम्म, हम्म।
तो दिस इज़ द स्टोरी. लेकिन हर किसी को ना वो प्रॉपर टाइमिंग मिल रही है, ना वो लेवरेज की फैसिलिटी। आज तो लेवरेज है ही नहीं, आज तो जो बस एक्सचेंज देता है वही है।
है। हम्म।
पहले एक्सचेंज भी देता था और ब्रोकर भी देता था।
राइट।
तो मतलब I was almost playing on hundred x, जो आज की तारीख में सिर्फ एक्सचेंज की तरफ से है।
राइट।
तो वो दस एक्स जो ब्रोकर वाली थी वो ख़त्म हो गई।
सर डर की बात करना चाहूँगा कि जब आप तीन तीन करोड़ रुपए के लिए ऐसे बटन दबाते हो, ये लग गए मार्केट में, आपको डर नहीं लगता, हाथ नहीं कांपते आपके?
रोहन भाई, तीन करोड़ छोड़ो, पचास करोड़ पे भी हाथ नहीं कांपते। उसकी वजह है, उसकी वजह ये है कि मैंने आपकी बात सुन के ट्रेड नहीं लिया, मैंने चार्ट को देखा, अपनी जो मेरी एजुकेशन है मैंने उसको समझा, मेरे दिमाग ने उसको प्रोसेस करके एनालाइज किया और मेरी कन्विक्शन ने मुझे कहा कि ये ट्रेड लेना है।
हम्म।
तो वो मैं एक लॉट से लूँ या पैंतीस हज़ार क्वांटिटी से लूँ, मेरे लिए it is one and the same thing. क्योंकि I have actually worked with one lot.
हम्म।
एक लॉट से मैंने शुरू किया, फिर तीन पे आया, फिर पाँच पे आया, फिर पच्चीस पे आया, फिर पचास पे आया, और फिर मैं हज़ार पे आया, फिर मैं दस हज़ार पे आया। मैंने ऐसे स्लोली इस यात्रा को करा है। मैंने पहले दिन जब मारा था ना, मेरे को डर भी लगा था, मेरा लॉस भी आया था और मैं बेहोश भी हो गया था।
हम्म।
लेकिन मेरा टोटल लॉस वॉज नियरली जो मेरे पास आज कैपिटल है इससे ज़्यादा ही था कुछ।
कितना लॉस, कितना लॉस हुआ था आपको? अच्छा, कितना मैक्सिमम लॉस हुआ है आपको अभी किसी दिन, अगर आपको याद हो कि एक दिन,
एक ही दिन में मेरा करीब चालीस पचास लाख का एक बार लॉस हुआ है, एक ही दिन में।
वो क्या दिन था, मतलब उस दिन फिर क्या हाल थे आपके?
मुझे याद ही नहीं है जी, मैं याद भी नहीं करना चाहता।
बट इतने लॉस के बाद फिर अगले दिन क्या लगता है, ऐसे एक ईगो रहता है या एक वो होता है कि आज तो रिकवर कर ही लूंगा चाहे कुछ भी हो जाए? क्योंकि बहुत लोग ऐसा करते हैं गैम्बलिंग में भी, रिवेंज Trading, राइट।
उसे रिवेंज Trading बोलते हैं हमारी भाषा में। कई दफ़ा रिवेंज Trading में और हाथ जलाए भी हैं, मैं ये नहीं कहूँगा, जो जो गलतियाँ बाजार में होती हैं सब करी हैं।
वही गलतियों के बारे में जानना चाह रहा हूँ, जैसे लोग उन गलतियों से थोड़ा बचे।
रिवेंज Trading भी करी है, लेकिन अल्टीमेटली समझ ये आया कि पैसा जाता इस बाज़ार में सबमर्सिबल पंप से है, आता म्यूनिसिपैलिटी की टोंटी से है। आएगा बूंद बूंद करके, जाएगा एक साथ। दो हज़ार कमाने मुश्किल है, पचास हज़ार गंवाने आसान है। तो ये समझना है इस बाज़ार में कि मुझे करना क्या, और बहुत आसान है, सिर्फ हम जो ट्रेड यूं ले रहे हैं उसकी जगह यूं लेना है।
हम्म।
मैं बाय में बैठा हूँ, सेल में बैठना है, फ़र्क बस इतना ही है। लेकिन आप ये देखो, बाज़ार में इतना बड़ा हिप्नोटिज्म हो जाता है लोगों को, इतने लोग स्क्रीन के आगे आते ही हिप्नोटाइज हो जाते हैं कि पिचानवे परसेंट लोग गलती कर रहे हैं।
राइट।
आप ये देखो, पिचानवे परसेंट लोग गलती कर रहे हैं। तो बस मैंने ये सोचना शुरू कर दिया कि मैं ये ट्रेड लूंगा, अच्छा बाय करना है, अब मैं सेल कर देता हूँ तो मेरे को पैसा मिल जाता।
हम्म। आप क्रेडिट कार्ड यूज़ करते हो?
हाँ, मैं क्रेडिट कार्ड यूज़ करता हूँ।
महंगा वाला है मतलब?
हाँ बिल्कुल टॉप ऑफ द लाइन है जी मेरे।
कौन सा है?
मेरे पास इन्फिनिया मेटल है, इंडसइंड का पिनेकल है।
तो ऐसा क्या बेनिफिट है इसमें?
आज मेरे लिए कोई बेनिफिट नहीं है क्योंकि मेरे अकाउंट में पैसा है, लेकिन हाँ, जब मैं परेशानी के दिनों में था तो रोहन भाई मेरे अपने किसी रिश्तेदार से मैंने दस हज़ार भी मांगे ना, उसने मेरे को मना कर दिया।
हम्म।
तो बैंक ही था जो बेचारा हमेशा मेरे साथ रहा। उन्होंने मुझे जब जब कर्जे की ज़रूरत थी कर्जा दिया, जैसे जैसे मैं पे करता गया कर्जे से निकला। लेकिन हाँ, credit cards are very और इसका सबसे बड़ा मैं आपको एडवांटेज वो बताऊं, एक वो अभी कुछ टाइम पहले मेरे फादर की बहुत ज़्यादा तबीयत ख़राब हो गई, उनको एक न्यूरोलॉजिकल प्रॉब्लम हो गई, तो हॉस्पिटल में 20-30 लाख देने थे।
राइट। हम्म।
तो मैं किसके आगे हाथ फैलाऊं? तो मेरे कार्ड्स हेल्प मी आउट। तो क्रेडिट कार्ड्स तो आदमी को लेके रखने चाहिए, खर्च तब करना चाहिए जब बैंक में पैसा हो। Over spending is again poisonous और डेंजरस और फैटल, बट आप उसको कैलकुलेटेड यूज़ कर रहे हैं तो दे आर वेरी गुड।
हम्म। कितनी लिमिट है आपके कार्ड की?
सब मिला के होनी चाहिए पचास एक लाख की।
तो मतलब <laughs> इसलिए मैंने पूछा कि आप टाइम पे पे कर रहे हो।
सिविल ठीक है मेरा। हाँ,
बढ़िया है। वॉच आपने कौन सी, राडो, रोलेक्स?
ये राडो तो नहीं है, ये तो बहुत सस्ती वॉच है। वैसे मेरे पास राडो भी है, रोलेक्स भी है और ओमेगा भी है, लेकिन ये तो टाइटन है।
अच्छा, ये टाइटन है।
हाँ
आ, आप रूट से जुड़े हुए हो, टाइटन चलते हुए आ रही है टाइम से।
नहीं, ये अभी उनका नया मॉडल आया तो मैंने पहन लिया है जी, क्योंकि ये देखने में राडो जैसा है, लेकिन ये है टाइटन।
हाँ, राडो रोलेक्स है आपके पास।
हाँ, मेरे पास आ रही है, ये मेरी अच्छे टाइम की इन्वेस्टमेंट्स हैं।
सबसे बड़ी चीज़ आपने शौक के लिए क्या खरीदी है जो आपने बस ले ली कि ये मुझे खरीदनी है, महंगी है, शौक है मेरा, लूंगी लूंगा?
कार, कार
कार कौन सी?
फॉर्चूनर दो बार ली मैंने, क्योंकि मेरे को अच्छी लगती थी, भाई रुतबा आता है।
क्यों क्यों?
उससे पहले मेरे पास मर्क्स भी थी, लेकिन मेरे को जो सबसे अच्छी लगी वो फॉर्चूनर लगी।
Trading की हेल्प से ही?
नहीं नहीं नहीं, Trading से मैंने कोई बड़ा असेट नहीं लिया, ये मेरी सब बिजनेस की कमाइयों से है, पुराना।
पुराना। ये मैंने इसलिए क्लियर किया कि लोग ये ना सोचे कि Trading में पैसा डालूंगा मैं भी राडो रोलेक्स और फॉर्च्यूनर ले लूंगा।
आप ले सकते हो, कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन लोगों को ये समझना पड़ेगा कि Trading में 24% पैसा कमाना बहुत अच्छा है, बहुत सफिशिएंट है।
हम्म।
एक्चुअली लोगों को क्या मिथ है कि मैंने तो जी, क्योंकि बाज़ार में ऐसी रील्स घूमती रहती हैं, लोग यूट्यूब पे भी डालते हैं 21 दिन में पैसा डबल या एक साल में पैसा डबल होता है, मैं डिनायल पे नहीं हूँ, लेकिन उसके लिए you have to be at the right time, right place, right stock, right chart reading, right conviction. ये सब राइट का जब कॉम्बिनेशन होगा तो आप उड़ोगे।
और नीलम साथ दे।
क्योंकि देखिए, एक शेयर मैं आपको खुद बताता हूँ जिसमें मैंने खुद लिया था, ओरियाना करके एक शेयर था, सात सौ रुपये का मैंने लिया था, आज चौबीस सौ रुपये है। तीस रुपये में एक शेयर था ताराचंद, वो मैंने लिया था, आज चार सौ पचास का भाव है।
हम्म।
लेकिन लोगों से जब आप कहो कि अच्छे शेयर लेने हैं तो उन्हें बस तेरह और तीन और पाँच और छः वाले शेयर दिखते हैं, क्योंकि उन्हें ऐसा लगता है कि ये शेयर यहाँ से तीन सौ चला जाएगा, जो कि पॉसिबल नहीं है।
चला जाए।
मैं लोगों से कहना चाहता हूँ, जो चीज़ मुझे दिख रही है, आपको दिख रही है, सामने वाले को दिख रही है, वो फंड हाउसेज और बड़े F I I D I I को भी दिख रही है।
हम्म।
क्या उन्हें नहीं दिख रहा कि ये शेयर तीन रुपये का है और ये तीन हज़ार जा सकता है?
But they will not buy. Yes Bank सबको दिख रहा है, लोग नहीं ले रहे हैं। क्यों नहीं ले रहे? क्योंकि उसका अभी टाइम नहीं आया।
मैंने लिया हुआ है सर। <laughs> तो
तो आपने जो भी सोच के लिया होल्ड करिए, बढ़ेगा, मैं ये नहीं कहूँगा नहीं बढ़ेगा, लेकिन ये सोच को चेंज करना पड़ेगा।
हाँ। हम्म।
क्यों मैं एक ऐसे स्टॉक में पैसा लगाऊं जो मरा पड़ा है? क्यों नहीं मैं निफ्टी फिफ्टी में पैसा लगाऊं?
हम्म।
क्यों नहीं मैं निफ्टी में पैसा लगाऊं? क्यों नहीं मैं इंडिया में पैसा लगाऊं? मैं एक बैंक पे ट्रस्ट कर रहा हूं, मैं इतनी बड़ी कंपनी रिलायंस पे ट्रस्ट नहीं कर रहा।
राइट।
इंडिया का सबसे बड़ा ग्रुप है टाटा। आज हम कहते हैं कि रिलायंस इज, रिलायंस का market cap as a company सबसे बड़ा है, टाटा की सारी कंपनियों को कंबाइंड कर दें तो रिलायंस से भी बड़ा है।
सर लेकिन यहाँ पे एक चीज़ ऐड करना चाहूँगा, आपसे पूछना भी चाहूँगा, आपने जो ये शेयर्स के नाम लिए अब अब ये शेयर्स का प्राइस इतना हो गया है कि बंदा इतना लॉट लेने में घबराता है कि वो छोटे शेयर ले लेगा, ज़्यादा लॉट मिल जाएगा उसको। अब वो बड़े इतना पैसा अगर एक शेयर में लगाएगा तो लॉट कम हो जाएगा। तो क्या है कि इसका भी चांसेस है?
धारणा है सर, धारणा है।
हम्म।
मेरे को मेरे पैसे पे बीस परसेंट रिटर्न चाहिए, वो मैं छोटे में लगा लूँ, बड़े पे लगा लूँ और तोप पे लगा लूँ, उससे क्या फ़र्क पड़ता है? परसेंटेज में बात करें ना हम रिटर्न में। और अगर किसी को रिस्क लेके पैसा कमाना है तो अपनी अकल ना लगा के म्यूचुअल फंड्स के थ्रू आप जाएं, they are much more safer, क्योंकि उसमें एक आदमी बैठा है जिसको फंड मैनेजर बैठते हैं, जिसको कि सपोर्ट करने के लिए पचास लोगों की टीम भी बैठी है।
हम्म। बैठिए सर, जब हम बात कर रहे हैं तीन, पाँच और दस रुपये वाले स्टॉक की, तो मैं ऐसे लोगों की भी बात करना चाहूँगा जो ज़्यादा इन्वेस्ट नहीं कर सकते। हमने लाखों की बात कर ली, करोड़ों की बात कर ली, अब मैं हज़ारों की बात करना चाहूँगा। दस हज़ार, बीस हज़ार अगर किसी को इन्वेस्ट करना है तो आपने म्यूचुअल फंड्स तो बता दिया, उसके अलावा और कौन सा ऐसा ऑप्शन है जो आप सजेस्ट करोगे कि कम पैसे वाले इसमें इन्वेस्ट करके थोड़ा प्रॉफिट बना सकते हैं?
एफडी करें, पोस्ट ऑफिस की स्कीम्स में लगाएं, लिक्विड फंड में लगाएं।
हम्म।
देखिए अब क्या है, ऑप्टिमाइजेशन एक चीज़ होती है। आप एक जगह पैसा लगा के दो जगह बेनिफिट भी ले सकते हैं, लेवरेज ले सकते हैं, ठीक है ना।
राइट।
ये सब चीज़ें तब हैं जब वो पैसा आपके पास पेयर है।
हम्म।
अगर किसी को वेल्थ जनरेट करनी है, पाँच हज़ार रुपये जिस आदमी ने पंद्रह साल तक बाज़ार में डाले हैं सिप में, आज वो एक करोड़ पे बैठा है।
हम्म। हम्म।
पाँच हज़ार रुपये फॉर पंद्रह साल in mutual fund is one crore. तो लगाइए आप पैसा, डिसिप्लिन इन्वेस्टर बनिए।
राइट। सर आप स्ट्रेटजीज़ की बात करते हैं तो ऐसी कौन सी स्ट्रेटजी है जो दिमाग में रखनी चाहिए बंदे को? ऑब्वियसली आपके कोर्सेज भी हैं जहाँ पर आप ये सब चीज़ें सिखाते हैं, उसके बारे में भी बात करेंगे हम, लेकिन अभी अगर आप फ्री में बताना चाहें हमें कि <laughs> कौन सी ऐसी स्ट्रेटजीज है जिसका थोड़ा ध्यान रख सकते हैं?
देखिए स्ट्रैटेजी क्या होता है, मैं किसी को बता भी दूं, मैं सिखा भी दूं ना, तो it is not easy to manage.
हम्म।
बाकी अगर हम सिर्फ नाम for the heck of it के सिर्फ नाम के लिए मैं बताऊं तो कोई भी स्ट्रैटेजी जो कि हेज हो, हेज का मतलब क्या होता है कि मैंने सौ रुपये बाज़ार में डाले या एक लाख रुपए डाले, मुझे पता है सुबह बाज़ार गिर जाए या सुबह बाज़ार उड़ जाए, मेरे को लॉस जो होगा वो कितना होगा।
हम्म।
आज रोहन भाई देखिए, Trading को हम मुश्किल समझते हैं, मैं लोगों के लिए बहुत आसान कर देता हूँ।
हम्म।
हमने कोई भी एक Future खरीदा, साथ में एक पुट खरीद ली, अब बाजार ज़ीरो भी होगा ना, मेरे को पता है मेरा लॉस कितना हो सकता है।
हम्म।
You are getting my point?
Right.
और मैं इसे होल्ड करूँगा, बाजार नीचे से घूम घाम के ऊपर आ जाएगा, इसको हम स्विंग ट्रेड में करें अगर तो ऊपर आ जाएगा तो मेरा पैसा बन जाएगा, नहीं बनेगा तो मैंने कैलकुलेटेड रिस्क लिया। तो कुल मिला के क्या है, हेज करके आप ट्रेड करें, कितना ही चार्ट पे कॉन्फिडेंस आ जाए फिर भी हेज ज़रूरी है, क्योंकि स्पाइक कभी भी आ सकती है, कभी भी कोई बैड न्यूज़ चलते बाज़ार में भी आ सकती है।
हम्म।
तो इसलिए किसी पे ट्रस्ट ना करें, सिर्फ अपने ट्रेड पे कन्विक्शन रखें और ये सोचें कि मैंने ट्रेड ले लिया, या तो अब ये एसएल कटेगा या टारगेट आएगा।
हम्म।
अगर हेज ट्रेड है तो बस टारगेट ही आएगा, एसएल तो कुछ है ही नहीं क्योंकि वो तो हेज है ही है।
सर एक करंट ट्रेंड की बात करूंगा, सोशल मीडिया पे इतने इन्फ्लुएंसर्स हैं जो स्टॉक के नाम बताते हैं सीधा कि इन पांच स्टॉक में आप इन्वेस्ट कर दो, ये पांच ऐसे हैं। तो आपको लगता है कि सोशल मीडिया रील्स की वजह से स्टॉक के प्राइसेस फ्लक्चुएट होते हैं?
रिटेल में इतना पावर नहीं होता, लेकिन हाँ फंस जाते हैं लोग, लेकिन हाँ रिटेल में, लेकिन पैसा भी कमाया लोगों ने, ऐसा नहीं है।
हम्म। मतलब क्योंकि लोग उसमें पैसा डाल रहे हैं तो ऑब्वियसली उसका ग्रोथ भी हो रही है।
देखिए कई बार क्या होता है कि जो इन्फ्लुएंसर है वो कई अच्छे स्टॉक भी बोलता है, और कई बार ऐसा होता है कि वो अपनी समझ से बोलता है, लॉस भी होता है।
पेड पार्टनरशिप भी होती है।
इन कंपनी थोड़ी आएगी इन्फ्लुएंसर को पैसे देने,
नहीं, नहीं, मतलब जो एज वो होते हैं इन्वेस्टर ऐप्स जो होते हैं वो भी कई स्टॉक्स अगर
वो तो फिर सेबी से रजिस्टर्ड है।
हाँ।
जो सेबी रजिस्टर्ड है वो तो देखिए, आप एक चीज़ समझिए, अगर कोई सेबी रजिस्टर्ड कोई काम बोल रहा है तो वो हैंकी पैंकी नहीं कर सकता, क्योंकि उसका रिकॉर्ड सेबी को उसे देना है।
हम्म।
सेबी का एक ऑडिट होता है जिसमें कि वो रिपोर्ट जाती है पूरे साल में कि भाई हमने ये ये स्टॉक दिए, इसकी ये ये परफॉर्मेंस थी। फिर सेबी कहता है भाई तू अब आ जा, ये बताइए दिया क्यों तूने। So you have to give a explanation कि ये मुझे चार्ट पे ब्रेकआउट दिख रहा था, ये मुझे इंडिकेटर बोल रहा था, ये फंडामेंटली कुछ अच्छा था, तो उसके पास एक कारण है।
हम्म।
अब कारण है, हो सकता है वो स्टॉक अभी ना चले, वो दस दिन, पंद्रह दिन, बीस दिन, महीना, दो महीने में चलेगा, क्योंकि अगर किसी का प्रॉफिट बढ़ा है तो हो सकता है वो अभी ना चल रहा हो, लोगों को पता लगेगा चलेगा।
बट जो ऐसे हैंकी पैंकी वाले इन्फ्लुएंसर हैं <laughs> जो नए आते हैं मार्केट में और वो ऐसा थोड़ा ऊपर ऊपर से पढ़ते हैं, यूट्यूब की वीडियोस देखते हैं और बोलते हैं ये चार स्टॉक में आप पैसा लगाओ आपको प्रॉफिट ही प्रॉफिट होगा।
मेरा जी, मैं I am not the right person to comment on it. मेरा सिर्फ ये कहना है अपनी समझ से काम करें
हम्म।
या किसी सेबी रजिस्टर्ड को पकड़ें और उसकी समझ से काम करें।
हम्म।
बहुत ज़्यादा कोई अच्छा जिस पे आप रिलाय कर सकते हैं उसकी समझ पे भी मैं यूँ नहीं कह सकता, क्योंकि सेबी कहती है भाई सेबी रजिस्टर्ड जब बैठा है तो उससे एडवाइस लो ना, जो आपका फाइनेंशियल एडवाइज़र है उससे बात करो।
उससे पूछो।
तो इसलिए मैं I am to, मतलब मेरी जो नॉलेज है is too limited to comment on this.
Sir आप घूमने वूमने जाते हो ऐसे?
बहुत।
कहाँ कहाँ, मतलब कौन सी फेवरेट कंट्री आपकी?
मेरी favourite country Europe is any time good, London is any time good, और चाइना तो मैं बहुत बार गया हूँ, सिंगापुर बहुत अच्छा है, Hong Kong is very good.
हम्म। तो यूरोप में जाके आप भी कन्वर्ट करते हो रुपीज़ में कितना पड़ेगा ये इनटू, ये आप तो छोड़ो जो है दे दो।
नहीं नहीं, ऐसा नहीं है भाई साहब, मैं तो थाईलैंड जाके भी कन्वर्ट करता हूँ कि ये कितने का पड़ेगा या पड़ेगा या जो भी है, तो वो तो सब जगह ही करना पड़ता है भाई।
<laughs> तो थाईलैंड अकेले जाते हो आप?
हाँ हाँ, अकेले भी चले जाते हैं।
क्या बात कर रहे हो, आपको परमिशन कैसे मिल जाती है?
कन्विक्शन।
<laughs> कोई बिजनेस ट्रिप बता देते हो आप?
हाँ,
वाह, ये मैं
नहीं Trading तो हम कहीं भी बैठ के कर सकते हैं ना, सी सी साइड भी कर सकते हैं, बोट से भी कर सकते हैं, चलते फिरते भी कर सकते हैं।
ये आपने सी सी साइड बोला, she side?
हाँ, sea sea side, not she side, sea side.
सी सी side. <laughs> But सही है सर, ये मैं ऑफ कैमरा आपसे कन्विक्शन सीखूँगा।
हाँ।
तो सर ऑप्शन बाइंग और सेलिंग, इसकी वीडियोस हैं सोशल मीडिया पर, बट मैं चाहता हूँ आप क्विकली अगर लोगों को थोड़ा डिफरेंस समझा सकें, हमने बात भी करी बीच बीच में इसके बारे में।
देखिए, एक आदमी अगर कोई खरीदता है ऑप्शन तो वो पाँच हज़ार, सात हज़ार, दस हज़ार में खरीद सकता है।
हम्म।
अगर उसी चीज़ को बेचा जाए तो लाख रुपया लगता है। तो ये फ़र्क है। अब पैसा बायर भी कमाता है, सेलर भी कमाता है, लेकिन क्योंकि ऑप्शन में एक कंपोनेंट होता है जिसको डिके बोलते हैं, यानी कि प्राइस जब यहीं खड़ा रहेगा तो भी ऑप्शन का प्राइस गिरने लग जाएगा,
हम्म।
तो वो डिके का बेनिफिट सेलर को मिलेगा। मैंने कोई चीज़ सौ रुपये में बेची, वो डिके करके नब्बे आ गई, तो मेरे पल्ले दस हज़ार दस रुपये आ गए ना। लेकिन अगर किसी ने सौ में खरीदी और वो नब्बे आ गई तो उसको दस रुपये का लॉस है।
हम्म।
मैं तो दस रुपये लेके बाहर भी हो गया, वो बेचारा पका रहा है कि मेरे फिर सौ आएँगे। तो इसलिए option buyer loses more money, option seller makes more money.
Okay sir, अगर मेरे पास पचास लाख रुपए हैं तो उस पचास लाख रुपए को मैं Trading में लगाऊं, प्रॉपर्टी लूं, गोल्ड में डालूं, एफडी करा के भूल जाऊं, सबसे सेफ और अच्छा रिटर्न क्या देगा मुझे?
हाँ जी। टाइम होराइजन क्या है आपका?
लॉन्ग टर्म है, पाँच साल।
लॉन्ग टर्म है।
उन्नीस सौ अस्सी या उन्नीस सौ नब्बे, मुझे एग्जैक्ट साल ध्यान नहीं है, किसी ने एक हज़ार रुपये के विप्रो लिए होते तो आज की तारीख में वो कितने होते, ज़रा आप चलो बताओ मुझे,
कैलकुलेटर दे रहा भाई। <laughs> आपने तो हिसाब लगा रखा होगा, आप
आप बताओ मुझे।
कितना करंट प्राइस अभी विप्रो?
अरे वो छोड़ो, आप एक कोई रकम बोलो मुँह से।
हज़ार रुपये कितने शेयर थे?
हज़ार रुपये के आपने शेयर खरीदे विप्रो के, हाँ,
अच्छा, हज़ार रुपये के शेयर खरीदे सर, होंगे पचास लाख, चालीस पचास लाख,
बहुत छोटी सोच है आपकी, आगे बढ़ो।
दो करोड़।
अभी तो मतलब बहुत छोटी सोच है,
कोई हेल्प कर रहा है मुझे वहाँ से? बीस करोड़ बता रहा है कोई पीछे कैमरा के।
दो परसेंट भी नहीं है बीस करोड़, आगे बढ़ो।
इधर से एक आवाज़ आई सर, सौ करोड़ तक पहुँच गए।
सात सौ करोड़ से ऊपर है वो वैल्यू। और ये मैं नहीं कह रहा, ये पब्लिक डोमेन पे है, गूगल कर लीजिए आप। तो जो पावर ऑफ इक्विटी है उसको कोई मार्केट असेट क्लास बीट नहीं कर सकता। आज Mukesh Ambani, Jeff Bezos, Elon Musk, Adani, ये लोग रिच हैं। क्यों रिच हैं, इसका रीज़न बता दो आप मुझे। क्योंकि उनका स्टॉक का प्राइस बढ़ रहा है, बिजनेसेस उतने नहीं बढ़ रहे, स्टॉक का प्राइस बढ़ रहा है।
हम्म
बिजनेसेस भी बढ़ रहे हैं लेकिन स्टॉक भी बढ़ रहा है। आप समझ रहे हो मेरी बात?
राइट।
आज मुकेश जी हैं, हंड्रेड परसेंट आने वाले पाँच साल में हंड्रेड परसेंट इनकी प्रोडक्शन या इनकी टर्नओवर डबल नहीं होगी, लेकिन स्टॉक प्राइस डबल हो जाएगा, तो इनकी वैल्यूएशन डबल हो गई ना।
हम्म
प्रॉपर्टी आज आपने ली, ये तो अभी तीन साल से प्रॉपर्टी में बूम आया है, नहीं तो जो प्रॉपर्टी पिछले बीस साल पहले किसी ने दस लाख की ली थी वो आज कोई ऐसा उसने ताबड़तोड़ कोई इतनी वो नहीं कर दी, वो मुश्किल से दस साल वाली बीस साल बाद पचास लाख भी नहीं पहुंची। लेकिन बीस साल पहले किसी ने दस लाख के स्टॉक लिए होंगे तो आज वो करोड़ों में होगी। क्योंकि when you are investing in stocks you are becoming partner with the company, and when you are becoming partner with the company, और अगर वो top twenty, top thirty, top fifty companies में आप पैसा लगाते हैं, देश बढ़ेगा, डिमांड बढ़ेगी, कंपनी बढ़ेगी, आपका पैसा बढ़ेगा।
right. हम्म सो 2024 में पचास लाख रुपए स्टॉक्स में लगाए,
स्टॉक्स में लगाइए।
वहाँ से प्रॉफिट बनेगा।
देखिए एकदम नहीं बना करता, ओवर ए पीरियड ऑफ आपने अपना कराया, जब आपका बेटा आपके बराबर होगा तो वो कई फोल्ड्स बढ़ जाएगा, कई फोल्ड्स, वो तो सुपर एंजॉय करेगा।
हाँ, मैं लॉन्ग टर्म नहीं, वो एंजॉय करेगा, वो रहेगा बढ़िया कोठी में।
यस,
नाइस, चलिए अच्छा है सर। सर जो लोग देख रहे हैं उनको आप ओवरऑल क्या एडवाइस देना चाहेंगे, जो पैसा लेके मार्केट में अब घुसना चाह रहे हैं या जो इन्वेस्ट कर भी रहे हैं, उनको आपकी क्या पीस ऑफ एडवाइस रहेंगी अगर आप तीन चार पॉइंटर्स में बता सकें?
खुद सीखें और करें। Start with small, slowly and gradually increase your quantity and quantum.
hmm.
Borrowed conviction पे काम नहीं करना, किसी की सुन के काम नहीं करना, टीवी को सुन के काम नहीं करना, किसी भी सोशल मीडिया को सुन के काम नहीं करना। अपना दिमाग लगाना है, अपना काम करना है, शांति से करना है। पोजीशन साइजिंग, जैसे मैंने कहा मैं तीन लाख पे एक लॉट करता हूँ, तो जब आप उस पोजीशन साइजिंग पे आ जाएंगे तो लॉस वैसे ही नहीं होगा।
हम्म।
ग्रीड को छोड़ना पड़ेगा, क्योंकि आप ये समझिए कि मैं पूरे साल पैसा रखता हूँ एफडी में तो छः परसेंट ब्याज मिलता है, टैक्स काट के वो भी साढ़े चार ही रह जाता है।
राइट।
ठीक है, liquid fund, post office, NSC, PPF कोई भी आठ परसेंट से ऊपर नहीं है। तो इसका मतलब सात आठ परसेंट ही सब जगह से पैसा मिलता है। तो मैं तो ऑलरेडी थ्री एक्स पे काम कर रहा हूँ, अगर मैं चौबीस परसेंट या बीस परसेंट के स्लैब में हूँ तो भाई ये पैसा ठीक है। आप अपना फैक्ट्री लगाओगे, ये करोगे तो वहाँ भी पैसे का जो रोटेशन है वो इतना ही है। वहाँ भी कोई इंडस्ट्री में भी ऐसा चमत्कार नहीं हो रहा कि हर साल आपकी कैपिटल डबल हो रही है।
राइट।
अगर कोई ऐसा बिजनेस है जो मेरी जानकारी में नहीं है और आपके पास है तो आप वो करिए, फिर stock market मत करिए।
हम्म।
लेकिन हाँ, अगर आपको लॉन्ग टर्म वेल्थ चाहिए, आप सोचें कि मैं आज इन्वेस्ट करूं और मैं पचास साल बाद, मैं आपको बताऊं रोहन जी, जो आपकी उम्र है, अगर आप हर महीने एक रीजनेबल अमाउंट ऑफ पैसा उसमें लगाते हैं, आ, क्या नाम है, म्यूचुअल फंड्स में या stock market में, तो मेरे ख्याल आपको पंद्रह साल बाद काम करने की ज़रूरत नहीं है।
हम्म।
वो कॉर्पस ही इतना बड़ा होगा कि वो अपने आप फिर आगे कंपाउंडिंग से बढ़ता जाएगा।
राइट अमाउंट क्या है एक मिडिल क्लास जो इन्वेस्ट कर सकता है?
देखिए ये रिलेटिव सैलरी बताइए आप।
मैं एक सैलरी ग्रुप बताता हूँ आपको। पचास हज़ार से एक लाख जो कमा रहा है एक प्रोफेशनल
दस हज़ार रुपये लगाए वो हर महीने।
हर महीने।
जो पच्चीस हज़ार कमा रहा है वो तीन से पाँच हज़ार रुपये लगाए। अगर आप दो लाख कमा रहे हैं तो आप पच्चीस हज़ार लगाइए, आप पाँच लाख कमा रहे हैं तो आप दो लाख रुपये लगाइए। जितना कॉर्पस आप डालते जाएंगे उतना वो कंपाउंडिंग से बढ़ता जाएगा।
हम्म।
खुद जब शेयर खरीदें तो निफ्टी फिफ्टी की कोशिश करें कंपनियों में खरीदें।
हम्म।
अगर म्यूचुअल फंड लें तो थोड़ा सा आप उसमें एक्टिव रिस्क ले सकते हैं कि कुछ पैसा मैंने लार्ज कैप फंड में डाल दिया, कुछ मिड कैप में डाल दिया, कुछ स्मॉल कैप में डाल दिया, क्योंकि वहाँ ना आपका डिसीजन गलत होने के चांसेस कम क्यों होते हैं, अब आपको स्मॉल कैप में भी ये नहीं है कि एक ही कंपनी का स्मॉल कैप ले लिया, कुछ आपने एक फंड हाउस फंड हाउस ए का ले लिया, फंड हाउस बी ले लिया, फंड हाउस सी ले लिया, फंड हाउस डी ले लिया।
राइट। हम्म। Right.
अगर आप पाँच हज़ार डाल रहे हैं तो पाँच फंड हाउसेज में डालिए ना, एक गलत हो सकता है, सारे तो नहीं गलत होंगे। मार्केट गिरेगी, सब में लॉस आएगा, लेकिन वहाँ एक फंड मैनेजर बैठा है backup with a team of analyst, जो कि आपके पैसे को वाइजली मैनेज करने के लिए ही बने हैं।
हम्म। ट्रू.
आज मैं जो शेयर पे मेरी नज़र कब जाएगी, जब देखिए शेयर एक पड़ा हुआ है, रिटेल पार्टिसिपेशन शेयर को बहुत ज़्यादा नहीं हिला सकता जब तक कि कोई F I I D I I उसमें नहीं घुसता।
हम्म।
F I I D I I means ये म्यूचुअल फंड ही है ना, वो हमारे देश का म्यूचुअल फंड हो, बाहर का म्यूचुअल फंड हो, वो लोग खरीदते हैं।
ट्रू.
वो लोग कब खरीदते हैं? जब वो उसकी पूरी डीप डाउन स्टडी कर लेते हैं कि भैया फंडामेंटल अच्छे हैं, प्रॉफिट अच्छा है, आरओआई अच्छा है, फ्यूचर प्रोस्पेक्ट अच्छा है, मार्केट अच्छा है, रिटेल अच्छा है, इस कंपनी के सब चीज़ अच्छी है, तभी वो पैसा लगाएंगे।
हम्म।
क्योंकि they are not allowed to randomly invest the money.
हम्म।
ऐसा नहीं होता फंड मैनेजर आया, उसने कहा जी आज मुझे ये कंपनी अच्छी लग रही है इसमें लगा दो। He is also answerable to the management कि भाई तुमने पैसा क्यों लगाया। They have to have a study of that company. और सेकेंडली उसे सेबी में और एमफी में डिस्क्लोजर देना है। आप किसी भी फंड के बारे में आप देख सकते हैं कि उस फंड ने पर्टिकुलरली किस किस कंपनी में पैसा लगाया हुआ है। तो मैं कब खरीदूंगा उस शेयर को? जब वो ब्रेकआउट दे रहा होगा, वो नीचे मरा पड़ा होगा तो मैं नहीं खरीदूंगा। मैं कब खरीदूंगा? जब म्यूचुअल फंड या एफआईआई या कोई बड़ा उसमें घुस चुका होगा। तो अगर मुझे वही स्टॉक खरीदना है तो मैं क्यों ना म्यूचुअल फंड रूट से ले लूँ। ठीक है, मेरी कमाई कम होगी लेकिन मेरा पैसा सेफ ज़्यादा है।
सेफ रहेगा। सर अभी आपका क्या फ्यूचर गोल है? मतलब आपको अभी क्या लगता है कि अब मुझे इस चीज़ में मुझे तीन करोड़ का पाँच करोड़ पर डे करना है इन्वेस्टमेंट, मतलब ट्रेड करना है, आपने भी तो कुछ सोच रखा होगा।
सर मेरे को तीन करोड़ से इतना प्रभु की दया से मिल जाता है कि मैं अपना महीने का यापन कर लेता हूँ अच्छे से। कंटेंट क्रिएशन में मैं आया हूँ तो अभी मेरी इसमें कोई कमाई नहीं है, अभी तो सिर्फ इन्वेस्टमेंट इन्वेस्टमेंट ही है। और कोशिश कर रहे हैं कि भाई कहीं से कुछ ज़रिया बने, क्योंकि हर आदमी की भूख है जी। देखिए मेरे साथ भी मेरा परिवार जुड़ा हुआ है, पैसा चाहिए। बहुत से लोग गाली देते हैं कि ये भी कोर्स बेच रहा है, ये भी, तो भाई अगर मैं बेच रहा हूँ तो मैं आपको फ्री कंटेंट भी बहुत दे रहा हूँ, और अगर मैं कुछ बेच रहा हूँ तो मैं तो रिक्वेस्ट मोड में हूँ ना कि आप ले लो। मैं कोई ज़बरदस्ती किसी को बंदूक दिखा के तो नहीं कह रहा ना कि तुझे लेना ही है।
वर्थ लग रहा है तो लो।
आपको मेरी नॉलेज, आपको मेरे शब्द। अब मैं आपको एक उदाहरण देता हूँ। लोग गाली देते हैं कि यार ये रेफरल प्रोग्राम ले आया। अरे आपने तो एक कंपनी के साथ अकाउंट खोल के ट्रेड करना ही है, आप मेरे रेफरल लिंक से कर लोगे, आपको तो बीस रुपये खर्च करने हैं, अगर उस बीस में से दो रुपये मुझे मिल जाए तो आपका क्या जा रहा है? आपके लिए तो इट इज सेम.
सेम।
अगर मेरी हेल्प हो जाए, मैं आपको इतना सारा कंटेंट दे रहा हूँ, इतनी नॉलेज शेयर कर रहा हूँ, इसमें भी लोग गाली देते हैं। ट्रॉलिंग बहुत ज़बरदस्त है इस बात पे भी कि ये तो बेचने पे आ गया, ये इस पे आ गया। तो भाई पैसा तो मुझे भी चाहिए ना यार। I also have a family to live, और नहीं है तो मैं किसी से ज़बरदस्ती भी नहीं कर रहा। तो मेरा निवेदन है हाथ जोड़ के लोगों से कि अगर कोई कोई मैं नहीं कोई और भी है तो आप उसकी हेल्प कर सकते हो, करो। नहीं कर सकते तो गाली वाली देने की क्या ज़रूरत है भाई, वो आपको फ्री कंटेंट तो दे ही रहा है ना।
राइट
आज मेरा इंस्टा का पेज है भाई, उसका ढाई तीन लाख रुपए महीने का खर्चा है, तो वो तो हम किसी से मांग नहीं रहे, ना कोई हमें दे रहा है, लेकिन हम नॉलेज पूरी दे रहे हैं उस पर, और नॉलेज कोई ऐसी नहीं दे रहे जिससे कल किसी का नुकसान हो। अच्छी अच्छी बातें ही बता रहे हैं।
right sir. Sir I think जितनी हमने बात करी काफ़ी इन्फॉर्मेशन प्लस एंटरटेनमेंट रहा आपके साथ, मज़ा भी आया, आपने काफ़ी सारी चीज़ें सिखाई भी हमें। एंड वी ऑल होप कि जितने लोगों ने आज ये पॉडकास्ट देखा है वो इस नॉलेज को यूज़ भी करेंगे एंड अगर वो घुस रहे हैं तो इस डर से नहीं घुसेंगे कि हमें लॉस हो जाएगा।
बिल्कुल।
थोड़ा जैसे आपने बोला फोमो ना रखें, थोड़ा अपने गट फीलिंग पे विश्वास रखें, लोगों की यूट्यूब वीडियोज़ या इंस्टाग्राम वीडियोज़ देखकर थोड़ा प्रभावित ना हो, अपने को अपने तरीके से मार्केट में आए और अपने तरीके से उसमें ट्रेड या फिर स्टॉक में इन्वेस्ट करें।
बिल्कुल।
Sir on that note thank you so much and we all hope कि आप एक बार फिर से आएँ, हम <laughs> दोबारा आपसे किसी और चीज़ के अराउंड बात करें, आपकी नॉलेज को यूज़ करें।
बिल्कुल जी।
एंड सोशल मीडिया पर ज़्यादा आप सीरियसली मत दिया करो सर कमेंट्स को। <laughs> आप ये देखो, मैं एक रिसर्च पढ़ रही थी बिफोर वी रैप अप, मैं एक रिसर्च बताता हूँ आपको सर। एक नेगेटिव थॉट को ओवरकम करने के लिए पांच पॉजिटिव इंसिडेंट्स लगते हैं।
जी।
अगर आपके दिमाग में कुछ नेगेटिव आ गया ना, जैसे कमेंट आया, ये क्या आपने बोला कि पांच पॉजिटिव इंसिडेंट लगेंगे जब जाके वो एक नेगेटिव थॉट खत्म होगा।
बिल्कुल ठीक कह रहे हैं आप।
तो चलता है। <laughs> Thank you so much Deepak sir.
Thank you Rohan मुझे यहाँ बुलाने के लिए, and thanks to all the audience जो ये पॉडकास्ट देख रहे हैं। I hope and I am sure मैं आप लोगों की लाइफ में कुछ एक छोटा सा भी चेंज ला सकूं तो I will feel my self कि भाई मेरे पे भगवान की बड़ी कृपा हो गई कि मैं I could bring a value to your trading, कुछ ना कुछ वैल्यू एडिशन हुआ होगा आपका trading में। दूसरा, हेज करके चलिए, नहीं समझ आता कुछ, छोटा सा लॉस लीजिए, बाहर आ जाइए। मार्केट कहीं ख़त्म नहीं होगा, आप मैं सब ख़त्म हो जाएंगे। कोविड आया, इतनी परले हो गई दुनिया में, मार्केट चलता रहा। बैंक बंद हो गए, रेस्टोरेंट बंद हो गए, स्कूल बंद हो गए, यूनिवर्सिटीज़ बंद हो गई, लोगों को एग्ज़ाम स्किप करा दिए गए, मार्केट एक दिन बंद नहीं हुई। तो मार्केट चलता रहेगा। हैव पेशेंस, सीख के करिए। ज़रूरी नहीं है कि आज ही लॉस लेना है, कल प्रॉफिट आएगा। सीखिए, करिए। Thank you.